So hello and welcome to Khunga Academy. और जैसा कि हर दिन जितना भी यहाँ से आपके एनालिसिस में पढ़ाया जा रहा है, सारा का सारा आपके इन्हीं कुछ एनालिसिस में से ही आ रहा है आ रहा है। जितने भी आपके स्टैटिक पोर्शन है वो सारा आपके इधर से ही कवर हो रहा है। जो हम लोगों ने Khunga Academy ने आपको नोट्स दिए हैं कि आप लोगों को इन बुक्स को याद करना है, वही सारी बुक्स पूछी जा रही हैं। आज एक प्रॉपर लिस्ट दी गई है, हिंदी साहित्य में जितनी जो रचनाएँ हुई हैं उन सब की प्रॉपर लिस्ट दी गई है। यानी कि आपके एकदम जिसको बोला जाता है श्योर शॉट सिलेक्शन की तैयारी चल रही है आपके Khunga Academy में, क्योंकि हम सबका सपना है कि जो दस हज़ार प्लस अभी सिलेक्शन है आपके, एटलीस्ट दस हज़ार पाँच सौ हमें इसी बार और इससे ज़्यादा ही हमें सिलेक्शन चाहिए। ठीक है, so without wasting any further time हम लोग आगे के आज आपके 65 क्वेश्चंस हैं, इनका हम लोग आज एनालिसिस करने वाले हैं। तो चलो फटाफट इन क्वेश्चंस को देखते हैं और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी करेंगे। सारी आपके प्रीवियस एनालिसिस में मैंने डेप्थ में समझाई दिया है, तो आज आपके उतना ज़्यादा डेप्थ में हम लोग नहीं जाएंगे, लेकिन हाँ कुछ ऐसे क्वेश्चंस हम लोग ज़रूर देखेंगे जिसमें कि आपके आ, मतलब जहाँ पे आपके इन डेप्थनेस हमें चाहिए, मतलब कि जहाँ से आपकी क्रॉस क्वेश्चनिंग बन सकती है, ऐसे क्वेश्चंस को हम लोगों को देखना है। Okay, so without any further without wasting any further time, चलो फर्स्ट क्वेश्चन पे। So Raja Reddy is related with which dance form? आपके राजा रेड्डी के बारे में पूछा गया है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि भाई अगर ये आपका साउथ के कोई भी नाम अगर आपको दिए जा रहे हैं तो आप इसमें क्या करेंगे, आप इसमें साउथ वाले ही आंसर एक तो मार्क करने, दूसरा है तो भरतनाट्यम हो, उड़ीसी हो या कुचिपुड़ी हो, ठीक है। तो यही आपका आंसर है। सो राजा रेड्डी आपके किस डांस फॉर्म से हैं, वो आपके कुचिपुड़ी से हैं। अगला यहाँ पे आपसे सीधा सीधा टेनिस कोर्ट की लेंथ पूछ ली गई है कि आपके टेनिस कोर्ट की लेंथ क्या है। तो ये आपके अठहत्तर फीट बाय सत्ताईस फीट होती है, या फिर आपके 23.77 मीटर्स बाय 8.23 मीटर्स होती है। आपको टेनिस के बारे में, यानी कि अब यहाँ से आप लोगों को लंबाई चौड़ाई भी आपको हर एक खेल की याद करनी है। अगला टास्क आपका ये है कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि कबड्डी के ग्राउंड की हर एक लाइन की, जो आपकी डक लाइन है, जो आप सॉरी जो आपकी बक लाइन है, ठीक है, और जो आपकी आ, लास्ट में जो लाइन होती है जिसको फाउल लाइन है, इन सब के बीच में आपके क्या क्या बोनस लाइन है, इन सब के बीच में क्या क्या लंबाई है, ये सब ज़रूर आप लोग कमेंट सेक्शन में करें। इससे क्या होगा, एक जो रिसर्च करके कमेंट कर रहा है उसका तो फ़ायदा हो ही रहा है, क्योंकि उसको अब एक आंसर आपका पता चल चुका है। इसी के साथ साथ दूसरे जो कि आपके कमेंट पढ़ेंगे तो उनका भी इससे फ़ायदा होगा कि एटलीस्ट वो लोग कमेंट सेक्शन में जाके उनको इतना तो आइडिया लग ही जाएगा कि वो लोग आपके आंसर मार्क करके आ जाएं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे ना ये पूछ लिया कि भाई ये जो आपके अजंता केव्स हैं कौन सी नदी पे, तो हम लोगों ने इसको क्लास में बार बार, मतलब जिसको बोलते हैं ना, इतना ज़्यादा इसके रटा था कि देखो अजंता केव्स पूछी जाएंगी, अजंता केव्स में आपके उन आ, क्या नाम है, आपके उनतीस गुफाएं हैं, आपकी ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी, तो आप लोगों को ये सब याद रखना है। यहाँ पे जो नदी बह रही है ये कहाँ से है, तो ये वघेरा नदी है। आपके कहाँ से जाती है, ये आपके औरंगाबाद से है। तो मतलब इन सब चीज़ों को ना हमने बहुत ज़्यादा आपके डिस्कस कर रखा था। ये आपके कहाँ पड़ती हैं, तो वेस्टर्न घाट्स में। वेस्टर्न घाट्स को आपके महाराष्ट्र में क्या बोलते हैं, तो आपकी सह्याद्री, सह्याद्री श्रृंखला है या सह्याद्री रेंज है, ये आपके बोला जाता है। तो ये सब आपके कई बार जिक्र हुआ है इसमें। The caves at Ajanta are excavated out of vertical cliff above the left bank of river Waghora in the hills of Ajanta. They are thirteen number. So basically बच्चे आपके तीस है नंबर में, ठीक है, जिसमें से जो पाँच हैं वो आपकी क्या है, वो आपके चैत्य हैं। चैत्य गृह या फिर इसको आपके सेंचुरी बोली जाती है। मैं भी आपको बताता हूँ चैत्य क्या होता है और विहार क्या होता है, ठीक है। और जो बाकी के हैं उनको क्या बोलते हैं, तो उनको आपके संग्राम्स बोलते हैं या फिर उनको विहार बोला जाता है। तो पाँच, पाँच याद रखना है कि तीस में से आपकी जो पाँच है ये आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी चैत्य हैं। चैत्य वो होती है जहाँ पे आपके जितने भी जो बौद्ध भिक्षु हैं वो सारे वहाँ बैठ के आपके मेडिटेशन किया करते हैं। और जो आपके विहार है उसके बाद वहाँ पे मतलब सॉरी जो आपके बौद्ध भिक्षु हैं वहाँ पे पूजा होती है गौतम बुद्ध की, और जो आपके विहार है उसमें आपके सारे के सारे बौद्ध भिक्षु जो हैं बैठ के आपके मेडिटेशन किया करते हैं। वो आपके दरअसल एक रहने की जगह है बौद्ध भिक्षुओं के लिए। और चैत्य आपके क्या है, तो चैत्य में आप बैठ के वहाँ पे भगवान बुद्ध की पूजा करेंगे और उन्हीं के साथ जो भी आगे के जो आपके मेडिटेशन के कार्यक्रम होते हैं आप उन्हें करेंगे। ये आपकी बनी कब, तो पहली चीज़ आपकी रॉक कट है, ठीक है, यानी कि आपके पत्थरों को काट के बनी हुई हैं, स्टेयर केस हैं, सीढ़ीनुमा आकार की हैं आपकी। दूसरा, ये आपके दो डिफरेंट फेजेस में बनाई गई थी। एक आपका जो फर्स्ट फेज था वो आपके सातवाहन वंश, ठीक है, ये जो आपके सतवाहना वंश था उसके द्वारा बनाया गया है। और दूसरा आपके जो दूसरा फेज था वो, सॉरी, ये आपके जो फर्स्ट फेज था ये आपके दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर पहली शताब्दी ईसा पूर्व तक मनाया गया है। और जो दूसरा फेज था वो आपके बसिम ब्रांच से मिलता है। और ये कब मनाया गया तो बच्चे आपके वाकाटका जो डायनेस्टी थी, ठीक है, यहाँ पे आपका मनाया गया है। ऑलराइट, तो ये आपके पांचवी और छठी शताब्दी में बनाया गया है, यानी समवेयर इनमें कितने सालों का अंतर है, तो आठ सौ वर्षों का अंतर है, ठीक। अजंता की गुफाएं किस नदी के तट पर स्थित है? आंसर है इसका वाघेरा। तो वाघेरा में आपके उनतीस टोटल कुल तीस गुफाएं हैं, पांच किसमें से क्या है, पांच है आपकी आ, अधूरी गुफाओं सहित उनकी संख्या तीस है। वैसे कुल अगर बच्चे आ जाए ना तो उनतीस मार्क करके आना, अधूरी गुफाओं को जोड़ दोगे तो तीस हो जाएंगी। दूसरा ये आपके क्या है, चैत्यगृह मैंने आपको बता दी, या फिर जिसको आपके चैत्य बोला जाता है। दूसरा क्या है, विहार है। बस ये सब चीज़ें हमने कर ली है। और क्या है, सह्याद्री हिल्स में आपकी आती हैं। कौन से राजवंश हैं, तो प्रथम चरण जो है वो आपका सातवाहन वंश का है और दूसरा चरण जो है वो आपके वाकाटक डायनेस्टी का है, ठीक है, वाकाटक, वाकाटक राजवंश का, ठीक है। बसीम शाखा करके है, ये सब आपको नहीं याद रखना है, बस वाकाटक राजवंश अगले के लिए याद रखना है, पांचवी से छठी शताब्दी याद रखना है, और आपके उससे पहला वाला जो प्रथम चरण था वो आपके सातवाहन राजवंश का है, ये याद रखना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
ये आपसे पूछा गया बच्चे कमल मंडलम कल्याणी अट्टम ये आपके किससे रिलेटेड है? तो बच्चे ये जो आपके कलमंडल, ये कलमंडलम कल्याणी अट्टम, तो मैंने आपको बताया था जब भी कभी अट्टम आएगा, डबल वर्ड्स आएंगे, डबल लेटर्स आएंगे, तो आपके केरल का हो जाएगा, ठीक है। और थोड़ा साउथ इंडियन सा नाम लगेगा तो आपके केरल का हो जाएगा। इसका जो नृत्य पूछा गया आपसे, नृत्य कौन सा है? तो बच्चे आपके जो नृत्य है ये आपके क्या है, ये है आपके मोहिनी अट्टम। मोहिनी अट्टम बेसिकली आपके कहाँ पे है? तो ये आपके यहाँ केरल राज्य में मनाया जाता है, ठीक है। ये आपका कैसा है? अर्धशास्त्रीय, यानी कि क्लासिकल नहीं है, ये आपका अभी भी अर्धशास्त्रीय है, सेमी क्लासिकल है, ठीक है। यह नृत्य आपके कहाँ, किसको डिनोट करने के लिए है? ये आपके कौन से भगवान? तो आपके बच्चे भगवान विष्णु को डिनोट करने के लिए। दरअसल भगवान विष्णु आपके ना मोहिनी अवतार में आए थे। मोहिनी अवतार में किसको मोहने के लिए आए थे? तो वो आपके यहाँ पे एक राक्षस था, राक्षस का नाम था भस्मासुर, और भस्मासुर को आपके मोहने के लिए मोहिनी अवतार में कौन आते हैं? श्री विष्णु आते हैं, आपके भगवान श्री विष्णु आते हैं। और वो क्या करते हैं? वो आपके यहाँ पे यही नृत्य करते हैं, ठीक है। और जब आपके यहाँ पे ये नृत्य किया जाता है, जब आपके यहाँ पे जब बच्चों ये नृत्य किया जाता है तो ऐसा कहते हैं कि क्योंकि उस टाइम पे आपके समुद्र मंथन चल रहा था, और ये जो समुद्र मंथन है इस टाइम पे ताकि भस्मासुर आके सभी देवताओं को भगा के सारा का सारा जो अमृत है खुद ना पी जाए, इसलिए आपको यहाँ पे क्या किया जाता है, तो यहाँ पे आपके भस्मासुर के लिए मोहिनी अवतार में श्री हरि विष्णु आपके पहुंचते हैं और वो उनको क्या करते हैं, उनको मोह लेते हैं, उनको अपने काम से, अपने मार्ग से भगा देते हैं, मतलब क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। दूसरे लेकिन आपका सिर्फ एक ही दैत्य था जो वहां तक पहुंचा था, उसका नाम राहु है। ये सब भी खैर हम लोग ऐसे मजे मजे में डिस्कस करते रहते हैं पौराणिक कथाओं को, ठीक है। तो आपके जो राहु है, राहु ऐसा था जो कि आपके भेष बदल के गया था, फिर आपको श्री हरि विष्णु ही क्या करते हैं, चक्र से कट करके उनके दो टुकड़े कर देते हैं और एक आपका राहु है, दूसरा आपका केतु बन जाता है। पर यह हो गई पौराणिक कथाएं। अगला जो आपको पता करना है वो क्या है कि मोहिनी अट्टम क्या है। तो अगर कल को क्वेश्चन आ जाए कि श्री हरि विष्णु जी से रिलेटेड है ये आपका डांस फॉर्म, तो स्टेटमेंट हो जाएगी सही। कल को हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किसको, कौन से भगवान के लिए है, तो विष्णु भगवान के लिए। कौन सा अवतार था विष्णु जी का, तो महिला अवतार था, यानी वो क्या था, आपके मोहिनी अवतार में आए थे। इसलिए जो आपके मोहिनी अट्टम है, ये नृत्य एक तरीके से आपके भगवान को ही समर्पित होता है, श्री हरि विष्णु को ही ये समर्पित होता है। और यहाँ पे जो अपने आप को ये जो नृत्य जो परफॉर्म करती हैं वो अपने आप को देवदासी समझती हैं और उन देवों की दासी होके आपके नृत्य करती हैं, ठीक है। अगला क्या है, तो भाई अगला है आपका जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन से रिलेटेड। कई बार पूछा गया कि बच्चे जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में आपके कौन से वंश का नाम, सॉरी कौन से आपके राजा का नाम था। तो भाई जूनागढ़ शिलालेखों पर किस शासक का नाम मिलता है, वो है आपके रुद्रदमन। रुद्रदमन आपके कहाँ, इसको ना अच्छा जूनागढ़ को ना बच्चे आपके गिरनार भी बोला जाता है, ठीक है। तो गिरनार क्षेत्र है, गिरनार मतलब कहाँ पे, गिर, गिर में आपके क्या है, एकमात्र एशियाई शेर आपके कहीं मिलते हैं तो आपके गिर में मिलते हैं। पूरे विश्व में एशियाई शेर सिर्फ और सिर्फ गिर में मिलेंगे। गिरनार ये आपका वो क्षेत्र है जहां पे आपके रुद्रदमन थे। हमें रुद्रदमन के बच्चों आपकी क्या कर लेनी है, डायनेस्टी पता कर लेनी है। तो आपके क्षत्रप या क्षत्रप डायनेस्टी से थे रुद्रदमन, ठीक है। रुद्रदमन प्रथम द्वारा एक चट्टान पर खुदा हुआ एक संस्कृत गद्य है। यह भारत के गुजरात में जूनागढ़ के पास गिरनार पहाड़ी के पास स्थित है। यह शिलालेख आपके डेढ़ सौ ईसा पूर्व के तुरंत बाद का, यानी 150 जो है उसके बाद का है, 160 170 आपका जो वर्ष चल रहा होगा उस समय का है, ठीक है। अगला, बांग्ला फसल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? जाहिर सी बात है वेस्ट बंगाल ऑप्शन में रहा होगा और कई बच्चे उसको आपके गलत भी करके आए होंगे, पर और टफ बनाने के लिए वेस्ट बंगाल को ऑप्शन में ही मत डालो। और जब भी बच्चे वेस्ट बंगाल ऑप्शन में नहीं होगा, या तो उड़ीसा हो जाएगा ऑप्शन, या आपका असम हो जाएगा, या जस्ट असम से साइड में आपका क्या है, मेघालय है, यहीं पे ही आपके क्या नाम है, बंगाल से रिलेटेड जितना भी आपके कल्चर मिलेगा वो आपको यहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये आपको करके आना है। अगेन जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे आपके एसएससी जीडी का प्रहरी बैच ज्वाइन, अ, लॉन्च कर रखा है, तो हम आप लोगों से आशा करते हैं कि आप जल्दी आएँ इस बैच को। हर मंडे आपकी जो सीट्स हैं बहुत जल्दी जल्दी भर रही हैं, तो भाई और लिमिटेड सीट्स हैं, मैं आप सभी से यही बोलूँगा कि आप लोग आएँ और इस प्रहरी एसएससी जीडी बैच को ज्वाइन करें, because ये आपका जो बैच है इसको हम लोग श्योर सिलेक्शन बैच भी बोल रहे हैं। यहाँ से आपका, अगर आपने वर्दी पहनने का सपना देखा है, then trust me, ये जो आपका वर्दी पहनने का सपना है वो यहाँ से आपका पूरा होगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आप लोग इस बैच से जल्दी से जल्दी जल्दी जुड़ेंगे। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अगला है आपका कि जो आपके खेड़ा सत्याग्रह है वो कहाँ पे है। मैंने क्लास में आप लोगों ने कई बार बता रखा है कि कभी भी, सॉरी, कभी भी अगर आपका खेड़ा सत्याग्रह के बारे में पूछा जाए, एक मिनट, कभी भी आपका अगर खेड़ा या फिर गांधी जी के किसी भी सत्याग्रह के बारे में पूछा जाए, या हो सकता है कि कल को आपके क्या कर दे, सीधा सीधा ना क्रम दे दें, तो आपको ऐसे याद रखना है कि गांधी जी 1915 में आए। 1915 में कब आते हैं गांधी जी? तो ये आपके आते हैं 9 जून 1915 को, और इसीलिए इसको आपके क्या बोला जाता है, इसको आज आपके 100 साल बाद श्रीमती सुषमा स्वराज जी द्वारा आपके भारतीय प्रवासी दिवस की तरीके से मनाया जाता है 2015 से, ठीक है। एक पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा क्या हो गया, अब गांधी जी को ऐसे याद कर लो कि भैया गांधी जी आए थे, उन्होंने यहाँ पे क्या किया था, आपके केक खाया था। क्या खाया था? केक खाया था। केक से कैसे याद करना है, तो सबसे पहला आपका क्या हो जाएगा, तो सबसे पहला गांधी जी का अगर कोई यहाँ पे हिट सत्याग्रह था तो वो था आपका चंपारण। कब था? 1917 में। फिर दूसरे नंबर पे आपका कौन सा आ जाएगा, तो इसको आपके क्या बोलते हैं, अहमदाबाद, ठीक है। ये आपका कब हुआ, तो ये आपके 1918 में हुआ, और एक हफ्ते बाद जाके ये आपका क्या हो जाएगा, आपके खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी यहीं से शुरू कर देंगे, ठीक है। के ई से आपका क्या हो जाएगा, खेड़ा सत्याग्रह, ये भी आपके 1918 में है। फिर क्या करेंगे गांधी जी, 1919 में आपके सोचेंगे कि क्यों ना हिंदू मुस्लिम को एक करने के लिए हम लोग यहाँ पे जो खिलाफत है, जो कि आपके मुस्लिमों द्वारा चलाया गया था, ठीक है, तो उस खिलाफत आंदोलन को बढ़ावा देते हैं अभी के लिए तो, और इसी को आपके कहाँ मर्ज कर देंगे, इसी को हम लोग 1920 में जो आपके असहयोग आंदोलन है यानी कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, इस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के साथ इसको क्या कर देंगे, असहयोग आंदोलन के साथ इसे आपके जोड़ देंगे, सो that कि आपके वर्ल्ड वाइड आपका क्या हो जाए, सॉरी वर्ल्ड वाइड नहीं, पूरे नेशन वाइड यानी कि पूरे राष्ट्र में आपके इस आंदोलन को चलाया जाए। यही वो आंदोलन है जो बच्चे अभी आपके आगे क्वेश्चन भी पूछा जाएगा 1922 में फरवरी में, ठीक है, आपके फरवरी में क्या हो जाएगा, चौरी चौरा गोरखपुर में एक आपकी जगह है, सॉरी गोरखपुर में, जहां से अभी आपके योगी आदित्यनाथ जी हैं, तो गोरखपुर में क्या हो जाएगा आपका चौरी चौरा, गोरखपुर में चौरी चौरा, चौरी चौरा ये आपके गोरखपुर की एक जगह है और यहाँ पे आपके क्या हो जाएगा, इसको हत्याकांड कहा जाता है आपके गोरखपुर चौरी चौरा हत्याकांड या चौरा चौरी कांड। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपके 21 पुलिस वालों को जला दिया जाता है, भारतीयों द्वारा ही जला दिया जाता है, भारतीय ही पुलिस वाले होते हैं, गुस्से में जला दिया जाता है, फिर जिसकी वजह से आपके 1922 में गांधी जी क्या करेंगे, आंदोलन को बंद करा देंगे, वापस ले लेंगे आंदोलन को, जो कि खैर आपका अगला क्वेश्चन भी है। आशा करता हूँ आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लेंगे। तो अब बात करते हैं कि आपके खेड़ा सत्याग्रह क्या था। तो भाई खेड़ा सत्याग्रह जो था वो आपके वहाँ के किसानों के लिए था, जितने भी जो आपके पट्टीदार किसान थे, ठीक है, पट्टीदार किसान, पट्टीदार समुदाय के आपके पूरा ध्यान केंद्रित किया गया था, वो जो कि आपके बच्चे आपके यहाँ पे ना 23% टैक्स इंक्रीज कर दिया गया था सरकार द्वारा, और इसके खिलाफ ना इन लोगों ने डिसाइड कर लिया कि भाई हम लोग टैक्स नहीं देंगे। एक तो आपके फसल उपजी नहीं, दूसरा अहमदाबाद जो आपके होती है, अहमदाबाद में ऑलरेडी मिल स्ट्राइक चल रही थी, किस लिए चल रही थी, तो वो आपके प्लेग के लिए चल रही थी। वहां पे क्या हो गया था, आपके प्लेग हो गया था। और बच्चे प्लेग एक ऐसी बीमारी है आपके दो तरीके की होती है, एक आपके न्यूमैटिक प्लेग होती है जो कि आपके फेफड़े खराब कर देती है, पी लगा लेना आगे, ठीक है, और दूसरी आपकी क्या हो जाएगी, एक आपकी बुबोनिक हो जाएगी जो कि आपके क्या करेगी, ये आपके पूरे के पूरे ऐसे हाथ एकदम काले पड़ जाएंगे, सारे आपके पूरे हाथ काले पड़ जाएंगे, पूरी चमड़ी खराब हो जाएगी, तो वो हो जाएगा आपका, ठीक है। कॉलरा भी ऐसा है, अगर आपको उल्टी हो गई, हैजा हो गया कालरा में, और ये सामने वाले के पास अगर इसका कीटाणु चले गए उसके अंदर, तो उसको भी आपके क्या हो जाएगा, कालरा या कॉलरा हो जाएगा। और जब ये हो जाएगा तो आपके लाइन से क्या होंगे, लोग मरना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जब इतनी बीमारियां आएंगी तो आपके सेंसस में, क्योंकि अब सेंसस से पूछे जाए तो एक और चीज़ बस बता देता हूँ आपके, इसका कलर चेंज कर लेते हैं, नहीं रेड तो है ही, पर्पल, ठीक है। तो बच्चे सेंसस में आपके the great divide, जो कि आपसे क्वेश्चन पूछ भी लिया गया 1st shift में एक बार पहले दिन ही, ग्रेट डिवाइड आपके बोला जाता है तो किसे बोला जाता है, वो आपके 1910 से 1920 तक का वो पीरियड था जिसमें कि आपके पहली बार भारत की जनगणना जो है क्या हुई थी, कम हुई थी। और इसीलिए आपके इस ग्रेट डिवाइड में जो सेंसस में था, इसे ग्रेट डिवाइड इसीलिए बोला जाता है because यहाँ पे आपके क्या हुआ था, तो आपके उन्नीस सौ दस से 1920 में भारत की जनगणना कम हो गई थी। क्यों हो रही थी? Because आपके लगातार कुछ ना कुछ आ रहे थे। 1920 में स्पेनिश फ्लू आया, प्लेग आ गया 1918 में, कॉलरा आ गया, फिर आपकी फसलें खराब हो गई, फिर उसके बाद आपके विश्व युद्ध उससे पहले आ गया। तो मतलब ये पूरा जो दशक था इसमें आपकी जनसंख्या का कम होना ही होना था, ठीक है। तो इसकी वजह से आपका क्या हो जाता है, किसानों के लिए गांधी जी मना कर देते हैं, सबको मना कर देते हैं, कहते हैं कि अगर जिस किसान ने भी आपके विद्रोह किया तो उसको क्या कर देंगे, समाज निकाला कर देंगे। और एक तरीके से छोटा, छोटे लेवल का जो आपके हैं यहाँ पे आपके असहयोग आंदोलन जो देखने को मिलता है, कह सकते हैं कि पहला असहयोग आंदोलन, सॉरी सविनय अवज्ञा आंदोलन, यानी कि आपका सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की जो पहली झलक आपको देखने को मिलती है वो आपकी कहाँ देखने को मिलेगी, खेड़ा सत्याग्रह में देखने को मिलेगी। आशा करता हूँ कि आप सारी समझ गए होंगे, मैंने काफ़ी ज़्यादा इसको इन डेप्थ में डिस्कस कर लिया है। स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि हर एक पॉइंट जो मैं लिखा रहा हूँ वहाँ से आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब ये भाई आपसे विटामिन ए के स्रोत पूछे हैं, तो सबसे बेस्ट स्रोत होता है आपके विटामिन ए का, वो क्या होता है, वो आपके होता है कैरेट। विटामिन ए से होने वाली बीमारी कौन सी है, तो विटामिन ए से होने वाली बीमारी का नाम है आपके नाइट ब्लाइंडनेस, या जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, रतौंधी, ठीक है। तो कैरेट यानी गाजर तो है ही आपका, गाजर तो है, और इससे होने वाली जो बीमारी है, बीमारी का नाम क्या है, तो बीमारी का नाम है आपके रतौंधी, ठीक है। इसमें क्या होता है, आप रात में अंधे हो जाते हो, मतलब रात में दिखाई देना बंद हो जाता है, ठीक है। तो it's your night blindness. और कैसे आपके सही हो सकता है, तो भाई अब आपसे कैरेट तो पूछ लिया जो इसका उत्तर था, और क्या क्या चीज़ें हैं, तो बच्चे कैरेट के साथ साथ आपके ना लिवर है, किसका लिवर है, कॉड लिवर। कॉड एक आपकी मछली होती है, ठीक है। तो उस मछली के ही आपके क्या होता है ना, जैसे कभी आपकी कंपनी है, सी कॉड करके कंपनी है, तो वो आपके कॉड लिवर ऑयल बनाती है, मछली का तेल, इसको पीने से आपकी रतौंधी नहीं होती है। या फिर खैर इसके ना आपके कैप्सूल्स भी आते हैं, तो ये जो अगर आप कैप्सूल्स खाओगे तो वो आपके लिए सही रहेंगे। फिश है, मछली खाओ खूब ज़्यादा, अंडे खाओ, जितने डेयरी प्रोडक्ट्स हैं आप वो खा सकते हो। अगर आपको, आप शाकाहारी हो तो फिर बच्चे जितनी हरी सब्जियां हैं, पालक टमाटर ये सब खाओ, सॉरी पालक हो गया, साग हो गया और वो सब खाओ। संतरे बहुत ज़्यादा खाने चाहिए, संतरे खाओगे तो आपके फाइबर भी होगा, डाइजेशन अच्छा होगा, पेट की समस्या आपकी दूर हो जाएंगी। जितने आपकी पीली सब्जियां हैं वो खानी चाहिए, जैसे आपकी पीली वाली जो शिमला, शिमला मिर्च आती है, ठीक है, ये सब चीज़ें खानी चाहिए। टमाटर बिल्कुल इसमें खाना है आपको, जितने फल हो सकते हैं वो खाना है। और सबसे बेस्ट जो इसका और स्रोत है उसका नाम आपके क्या है, आंवला। तो जितने सिट्रस फ्रूट है, खट्टे खट्टे जो हैं, उनसे भी आपके क्या होगा, रतौंधी आपकी चली जाती है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, फटाफट फटाफट चलते हैं। तो अब आपके ये क्या है कि भाई ये ना आपके एक्चुअली एक पॉलिसी का नाम पूछा गया था और इसके बारे में आपको पूरा जो क्वेश्चन है वो आपके ना डिटेल में भी मिल नहीं पाया कि दरअसल वो कौन सी पॉलिसी का यहाँ पे नाम पूछा गया जो कि आपके मेक इन इंडिया से सिमिलर पॉलिसी थी 1970-80 के दशक में। दसवां आपसे अगेन पूछ लिया गया कि भैया 148 का बता दो। मैंने आपको कहा था जितनी संवैधानिक संस्थाएं उनको रट जरूर जाओ। ये आपके कौन सा है, तो यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपके भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, जिनको आपके कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल बोला जाता है, ठीक है। फिर पूरे आर्टिकल का नाम लिखा है कि भारत का एक नियंत्रक और महालेखक परीक्षक होगा।
जिसे राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मुहर के तहत वारंट द्वारा नियुक्त किया जाएगा। That means president के बाय प्रेसिडेंट ये आपका सेलेक्ट होगा, अपॉइंट होंगे, और ये कैसे होंगे, by warrant under his hand and seal. इसका मतलब क्या होता है कि बच्चे उसको आपके सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर नहीं मिलेगा, और जब नहीं मिलेगा प्रेसिडेंट के द्वारा है तो कोई और हटा नहीं सकता। और दूसरा, ये आपके इंडिपेंडेंटली परफॉर्म करेंगे, और इसी के <coughs> और इसी के साथ साथ आपके यहाँ पे आ, क्या नाम है, कोई ऐसा फिक्स टेन्योर नहीं है, कभी भी आपका हटाया जा सकता है, ठीक है। और ये आपके कैसे हटाए जा सकते हैं, तो ये जो आपके हटाए जाएंगे, जैसे आपके सुप्रीम कोर्ट के जज आपके सांसद में हट, संसद में हटाए जाते हैं, वैसे ही ये आपके हटाए जाएंगे, ठीक। तो ये आपके 148वें आर्टिकल के बारे में पूछा जा रहा है। आर्टिकल, अच्छा अभी आपसे पूछ लिया गया कादम्बरी किसने लिखी है, तो भाई ये आपके बाणभट्ट है जिन्होंने लिखी है। बाणभट्ट कौन थे, तो भाई बाणभट्ट आपके छपरा बिहार में पैदा हुए थे, ठीक है। और ये आपके 7वीं शताब्दी के भारत के संस्कृत गद्य लेखक हैं, बहुत बड़े आपके रचयिता थे उस समय के, ठीक है। संस्कृत में पूरा का पूरे गद्य लिखने वाले थे। जब आपके सारे संस्कृत में पद्य लिख रहे थे, ये आपके गद्य लिख रहे थे। वो आपके किसके, तो सम्राट हर्ष जो था, यानी कि हर्षवर्धन, कौन सी डायनेस्टी से था, क्या पुष्यमित्र डायनेस्टी से था या पुष्यभूति डायनेस्टी से था, ठीक है। क्या पुष्यमित्र भी कोई डायनेस्टी है या पुष्यभूति डायनेस्टी है, आप कमेंट जरूर करके बताना, ठीक है। तो एम्परर हर्ष जो है वो आपकी कुछ डायनेस्टी से थे, आपको कमेंट करना है, जो कि आपके अगले 41 साल के लिए राज करते हैं। तो उन्हीं के उन्हीं के आपके क्या थे, तो आपके बच्चे अष्ट कवियों में से आपके एक कवि थे। अस्थाना कवि लिख दिया गलती से, आपका दरअसल अष्ट कवि है, एन वहां से हटा देना आप लोग, ठीक। तो ये आपके जो फर्स्ट फ्रॉम स्थान विश्वर्य एंड लेटर कन्नौज, तो बच्चे आपके कहाँ से थे, पहले आपके स्थान विश्वर और फिर बाद में आपके कन्नौज से ये थे जो आपके बाणभट्ट थे, ठीक। आगे चलते हैं, सॉरी जो हर्षवर्धन थे वो आपके कन्नौज से राज किए थे। दूसरा यहाँ पे, अच्छा तो कादम्बरी पूछी गई है, कादम्बरी के साथ साथ और दूसरी एक और रचना है जो कि आपके हर्ष बाणभट्ट की है, वो क्या है, उसका नाम है, किसके दरबार में थे, हर्ष जी के, हर्षवर्धन के दरबार में थे। तो वहाँ पे क्या लिखेंगे, तो भाई वहाँ पे जाहिर सी बात है वो क्या लिखेंगे, हर्षचरित लिखेंगे। तो अगली जो रचना है उसका नाम क्या है, हर्षचरितम। तो राजा हर्षवर्धन के बारे में, सम्राट हर्षवर्धन के बारे में कहाँ से पता चलता है, हर्षचरितम से पता चलता है। अगला राजा राजा वन के बारे में पूछा है, मैंने आपको कई लोगों को बताया भी है, जैसे क्लास में मैं कहता रहता हूँ, जिसने आपके अमेजॉन प्राइम पे एक आ रखी है मूवी जिसका नाम है पी एस वन। अगर आप लोगों ने पी एस वन देखी है, ठीक है, पोनियन सिल्वन वन उसका नाम है या पोनियन सिल्वन टू, दोनों पार्ट्स आ रखे हैं आपके अमेजॉन प्राइम पे। तो ये जो दो आपकी मूवीज हैं इसमें आपके किसके बारे में बताया गया, आदित्य करिगालन के बारे में बताया गया। Who is this Aditya Karikalan, तो सॉरी पोनियन सिल्वन कौन है, आदित्य करिगालन कौन है? तो Aditya Karikalan was the big brother and sorry small younger brother, जो कि आपकी जिसको सब चाहते थे बन जाए, बट बनता कौन है, तो आपके पोनियन सिल्वन बनते हैं। पोनियन सिल्वन है कौन, सो he is your Raja Raja. इन्होंने अपने आप को टाइटल दिया था, क्या टाइटल दिया था, तो इन्होंने अपने आप को राजा राजेश्वर बोला था, या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, राजा राजा वन, ठीक है। तो पूछा गया कौन सी डायनेस्टी से थे, कौन से वंश से थे, ये आपके चोल वंश से थे। इन्होंने जब आपके गंग वंश को हराया था तो इन्होंने वहां पे एक पूरा का पूरा पुर बना दिया था, और उस पुर का नाम क्या था, तो उसका उन्होंने नाम रखा था गंगई कोंड मतलब हराया मैंने गंग वंश को, गंगई कोंड चोल, मैं वो चोल जिसने कि आपके गंग वंश को हराया है, ठीक है, मैं इस शहर का नाम क्या रखता हूँ, गंगई कोंड चोलपुरम, तो मैं इसको वो पुरम बोलूंगा। तो गंगई कोंड चोलपुरम ये बच्चे आपके आंध्र प्रदेश और कर्ना आंध्र प्रदेश साइड पड़ेगा, ठीक है, तो वहां पे आपके इसको बनाया जाता है। राजधानी कहाँ थी राजा राजा वन की? तो राजा राजा वन की जो बच्चे आपकी राजधानी थे, राजधानी थी ये आपकी जनरली मैसूर से मैसूर कह रहा हूँ, मदुराई से आपके रूल करते थे, ठीक है, कहाँ से राज करते थे? आपके मदुराई से राज करते थे, ठीक। तो वही है, इन्होंने बच्चे आपके दक्षिण भारत में तो जीता ही जीता था, साथ में आपके श्रीलंका भी जीत लिया। इनके जो अगले बेटे थे, मतलब जो इनके जो अगली जनरेशन थी, जिसमें कि दूसरे वाले का नाम क्या था, तो उनका नाम था आपका राजेंद्र। इन्होंने तो आपके श्रीलंका को जीता था, राजेंद्र वन ने आपके क्या कर दिया, तो राजेंद्र वन आपके इंडोनेशिया तक पहुंच गए थे, ठीक है। तो बंगाल की खाड़ी को अपनी झील बताते हुए, अपनी लेक ऑफ बंगाल बोलते थे हम लोग, बे ऑफ बंगाल बोलते हैं, लेक ऑफ बंगाल बोलते हुए सीधा आगे निकल गए थे। चोल सम्राट था जिसने 1985 से 1014 ईस्वी तक में यहाँ पे आपके राजा राजा वन ने राज किया था। अगर एक और क्वेश्चन आ जाए कि इन्होंने कौन सा मंदिर बनवाया था, ठीक है, तो एक उस मंदिर का नाम आपके क्या है, वो उसका नाम है राजा राजेश्वर, ठीक है, राजा राजेश्वर मंदिर। कहाँ है? अगेन मदुराई में है, बहुत बड़ा सा मंदिर है, ठीक है, बहुत भव्य मंदिर है। तो ये आपके बनवाया जाता है इनके द्वारा, ठीक, तो मदुराई में ही है। इतना आप लोगों के लिए बहुत है इंग्लिश मीडियम के लिए, ये लो स्क्रीनशॉट ले लो, आगे चलते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन, आपकी जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप कौन जीता है? तो भाई ये आपके चाहे एशिया कप हो इंडिया का, चाहे वो आपके विमेंस हॉकी कप हो इंडिया का, चाहे वो आपके हॉकी वर्ल्ड कप, तो sorry Asia women hockey cup और आपके एशिया कप हो, उन सबको किसने जीता है? तो वो आपके जूनियर एशिया का हॉकी कप हो, ये आपके किसने जीता है? तो ये आपके इंडिया ने जीता है। बाकी हाँ, जर्मनी ने आपके कौन सा जीता? तो जो मेन जो आपका हॉकी वर्ल्ड कप होता है आदमियों वाला, वो किसने जीता था? तो वो आपके जर्मनी ने जीता था। चौदहवें पे चलते हैं कि आपके इंडिया विंस फ्रीडम किसने लिखी है? ये किताब है, इस किताब को किसने लिखा था? हमारे प्रथम शिक्षा मंत्री, ये याद रखना, कभी पूछ सकते हैं प्रथम शिक्षा मंत्री कौन था, तो प्रथम शिक्षा मंत्री कौन था? तो आपके मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी थे, ठीक है। अगला पूछा गया कि प्रतिभा प्रहलाद कौन से नृत्य से रिलेटेड है? इसका उत्तर है भरतनाट्यम। अगेन वही प्रतिभा प्रहलाद, ऐसे ऐसे नाम अगर आपके आएंगे तो यही है। कौन से भगवान की आपकी किस देवी देवता की प्रार्थना की जाती है जब भी हम कभी मणिपुरी डांस करते हैं? तो तो मणिपुरी नृत्य में आपके भगवान शिव तथा उनकी भगवान शिव तथा उनकी अर्धांगिनी माँ पार्वती की पूजा की जाती है। अगला क्वेश्चन है कि आपकी कौन सी यूनियन टेरिटरी है जिसकी आपके सबसे कम जनसंख्या है? तो वो कौन सी है? तो वो बच्चे अंडमान एंड निकोबार है। और दूसरे नंबर पे आपकी क्या आ जाएगी? लद्दाख आ जाएगी, ठीक। और अगर सबसे कम साक्षरता दर वाला केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो आपके दादर और नागर हवेली है। और सबसे ज्यादा कौन सी है? तो बच्चे वही सबसे ज्यादा आपके delhi है, ठीक है।
और सबसे हाईएस्ट पॉपुलेशन वाली भी कौन सी है? तो delhi है, ठीक है, सबसे ज़्यादा। सूर्य कुमार यादव सबको पता है, स्काई, स्काई किससे रिलेटेड है आपके? तो आपके क्रिकेट से रिलेटेड है। बहुत बच्चों वाला क्वेश्चन था, ऐसे टॉफी क्वेश्चन आपको दिया गया कि जाके ले लेना। ये आपसे पूछा गया आर्टिकल 40 में भारतीय संविधान के क्या मेंशन है, तो ये आपके क्या मेंशन है बच्चे? आपके विलेज पंचायत से रिलेटेड है। कई बार हमने इसे डिस्कस कर लिया कि आपके विलेज पंचायत से जब रिलेटेड है, ठीक, तो इसी को ही आपको देखना है। The essential features of Panchayati Raj institution must impart certainty, continuity and strength to them. ये आपको पूरा नहीं याद करना होता है, मैंने लिख तो दिया है पूरा, लेकिन आपको बस ये याद करना है कि आपके ग्राम पंचायत से रिलेटेड है, ठीक है। आर्टिकल 40वां। कल ही जस्ट हम लोगों ने यहाँ पे क्लास में आपके लिस्ट देखी थी और मैंने जब आपको लिस्ट बता रहा था तो मैं यही कहा था कि हो सकता है कि अभी तक पूछा नहीं और पूछ लिया जाए कि आपके सिटीजनशिप के बारे में कहाँ मेंशन है। तो आज की शिफ्ट में आपसे पूछ लिया कि ये आपके पार्ट भाग 2 में मेंशन है, ठीक है। हो सकता है कि आपसे आगे ये पूछ ले कौन कौन से आर्टिकल में है, तो ये बच्चों आपके पांच आर्टिकल 5 और आर्टिकल 11 में आपका मेंशन है। अगला पूछा गया आर्टिकल 51 आपका क्या है कॉन्स्टिट्यूशन का, आप लोग बता दोगे कि भाई लास्ट आर्टिकल है इंटरनेशनल पीस और ट्रीटी से रिलेटेड है आपका, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय शांति समझौते से आपके रिलेटेड है। कौन सा? आपके डीपीएसपी का आर्टिकल 51 जो आखिरी आर्टिकल है, आखिरी अनुच्छेद है। रामनवमी कब मनाई जाती है? तो सबको पता है चैत्र मास, चैत्र मास की शुक्ल पक्ष में नवमम तिथि पे आपकी क्या मनाई जाती है? आपकी रामनवमी मनाई जाती है, ठीक है। Who issued the silver coins, कितनी बार हम लोगों ने इसको क्लास में डिस्कस किया है कि आपके सिल्वर कॉइन्स को आपके आ, क्या नाम है, सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय ने आपके इशू किया था, उससे पहले आपके गोल्ड कॉइन्स होते थे। फिर आपके शतरंज में पूछ लिया हम लोगों ने लास्ट क्लास में एक एक क्लास ली थी, उसमें हमने देखा भी था कि आपके मैंने पूरे के पूरे जितने चेस में घोड़े होते हैं उनकी क्या संख्या है, हाथियों की क्या संख्या है। तो यानी आपसे चेस से पूछा जाए तो आप लोगों को चेस चेस से विश्वनाथ आनंद भी पूछे हैं कि वो आपके प्रथम राजीव गांधी खेल रत्न अवार्डी थे, ठीक है। तो ये आपको बताना है। व्हाइट एलिफेंट्स आपके कितने होते हैं? दो, और दो ही आपके काले हो जाएंगे। ब्रह्म समाज की किसने आपकी की थी? तो राजा राम मोहन रॉय ने की थी, ठीक है, अठारह सौ उनतीस में की थी, 1833 में इनका निधन हो गया था। यही वो ब्रह्म समाज था जिसमें आगे आपके कौन आते हैं? तो केशव चंद्र सेन आते हैं, तथा आपके श्री रविंद्रनाथ टैगोर जी के पिताजी आते हैं जिनका नाम क्या है? देवेंद्रनाथ टैगोर, वो भी आपके इसी ब्रह्म समाज से जुड़े रहते हैं। आपकी यमुना रिवर कहाँ से आती है? तो यमुनोत्री से आती है, ना जाने कितनी बार हमने डिस्कस किया। गंगा, गंगा कहाँ से आती है बच्चों? गंगोत्री से आती है। यमुना कहाँ से आती है? यमुनोत्री से आती है। यमुनोत्री के ग्लेशियर का अगर आपसे मान लो कि कभी आपसे हिमनद का नाम पूछ ले तो उस हिम, हिमनद का नाम जरूर बताना। हिमनद यानी कि ग्लेशियर, कौन सा ग्लेशियर है? तो श्री हनुमान जी की पूंछ है, तो क्या बोलेंगे? बंदर पूंछ, ठीक है, बंदर पूंछ हिमनद।
बंदरपूंछ हिमनद या ग्लेशियर, ये ज़रूर आप लोग लिख के आना, ठीक है। अगर हो सकता है कि आपसे शायद क्वेश्चन पूछ लिया जाए। गंगा की क्या है, तो गंगा की आपके गंगोत्री है। गंगोत्री, चलो यहाँ पे गंगा की लिख देते हैं, गंगा। तो गंगा बच्चों एक तरफ से आपकी कैसी आ रही है, तो यहाँ से आपकी आ रही है भागीरथी, भागीरथी तेरी तरफ शिव जी चले, देख जरा ये विचित्र माया। और यहाँ से बच्चे आपकी कौन सी आ रही है, तो let's say ये नदी आपकी इस तरीके से जा रही है, एंड then यहाँ से आपकी एक और नदी आ रही है और फिर ये आपकी इस तरीके से पूरी बह जाएगी। एंड this नदी is your Alaknanda. यहाँ पे आपके पंच प्रयाग बनेंगे, जो पांचवा प्रयाग है वो आपका यहाँ बनेगा, ठीक है, भागीरथी और अलकनंदा के बीच में। इसका नाम आपका क्या होगा, तो इसका नाम आपका हो जाएगा देवप्रयाग, देवप्रयाग, ठीक है। और फिर यहीं से आपके क्या बोला जाएगा, यहीं से इसे गंगा बोलते हैं, गंगा नाम दिया गया, ठीक। अब यहाँ पे बच्चों आपके ना पांच प्रयाग बनते हैं, वो सब आपको पता होना चाहिए कौन कौन से पे क्या क्या आपके प्रयाग बन रहे हैं। एक प्रयाग यहाँ बनेगा, दूसरा आपका यहाँ बनेगा, तीसरा ऐसे एक और लिख लो, चौथा आपका यहाँ बनेगा और पांचवा तो ये आपका है ही। तो ये आपके पंच प्रयाग हैं। और जो लास्ट प्रयाग है वो आपके कहाँ बनेगा, तो आपके यहाँ पे प्रयागराज, रा, प्रयागों का प्रयाग, प्रयागराज में आपके बच्चे यमुना और गंगा मिलेंगे और वहां पे आपके क्या बनेगा, प्रयागराज बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। ये आपके यहाँ से फिर आपके मैदान में चली जाएगी नदी इसके बाद से, तो जहाँ वो आपके मैदान में जाएगी वो कौन सी जगह है, तो वो है आपके हरि का द्वार यानी हरिद्वार, ठीक है। हरिद्वार से आपके नदी कहाँ चली जाती है, नदी आपके मैदान में जाती है, गंगा नदी मैदान में प्रवेश करती है, ठीक है। I hope इतना समझ में आ गया होगा, बहुत है इतना। अगर कल को आपके आपसे गंगा नदी का पूछ ले तो आपको ज़रूर बताना है। कमेंट सेक्शन में मैं आशा करता हूँ कि आप चार, ये जो एक प्रयाग मैंने बता दिया, इन चार प्रयागों को आप बताएंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पे आपको डिस्कस भी किया था कि कान वाला है तो कौन सी नदी होगी। एक मैं यहाँ पे चलो लिख देता हूँ, एक है आपका कि कर्ण प्रयाग जो है, कर्ण प्रयाग, तो ये जो आपका कर्ण प्रयाग है इससे निकलने वाली जो नदी है, यहाँ पे नदी का नाम क्या है, पिंडर गंगा। अब तो और काम आसान हो गया भाई, अब तो तीन ही बताने, तो तीन बता देना फटाफट, ठीक है। ठीक है, आगे चलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ओके। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि आपकी 360 में क्या लिखा है। जाहिर सी बात है इसमें आपके वित्तीय जो आपातकाल है उसके बारे में बात की गई है। आपातकाल कहाँ कहाँ मेंशन है, तो ये आपके 56 में है, फिर आपके चार और जोड़ दो तो आपका क्या हो जाएगा 360 में है, ठीक है। तो और फिर उसके बाद पांच और जोड़ दो यानी 365 में। तो ये आपके तीन आर्टिकल्स हैं इस तरीके से, सॉरी 352 में है, 356 में है और 365 में, चार चार आर्टिकल्स जोड़ते जाओ। 352 में कौन सा है, राष्ट्रीय आपातकाल है। 356 में कौन सा है, तो आपके प्रेसिडेंट रूल बोला जाता है, यानी कि आपके राष्ट्रपति शासन। और 360 में कौन सा है? तो बच्चे इसमें आपके वित्तीय आपातकाल है जो कि आज तक नहीं लागू किया गया। सबसे ज़्यादा आपके राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है और आपके जो नेशनल यानी कि राष्ट्रीय आपातकाल है ये आपका महज तीन बार ही लागू किया गया है। वित्तीय आपातकाल 2020 कोरोना में सोच रहे थे पर यह आपका लागू नहीं हुआ। अट्ठाईसवां आपका क्या था? आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में क्या मेंशन है? सीधा सीधा पूछ लिया। कहां से आया है? आर्टिकल तीन सौ अड़सठ साउथ अफ्रीका से लिया गया है, ठीक है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया है, प्रक्रिया कहां से ली गई है? साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। आर्टिकल तीन सौ अड़तीस अड़सठ में है क्या? तो ये आपके बोला जा रहा है कि आपके क्या है, an amendment of the constitution, संविधान के संशोधन की बात की गई है और ये सिर्फ और सिर्फ आपके संसद में होगी, लोकसभा और राज्यसभा में किसी में एक में हो सकती है, लेकिन किसी राज्य की विधानसभाओं में नहीं होगी। क्रॉस, ठीक। उनतीसवां क्या पूछा गया बच्चे कि आपकी सबसे बड़ी लंबी आपकी इरिगेशन यानी कि सिंचाई की नहर कौन सी है? आपको सभी को पता है इंदिरा गांधी है। कहाँ से है? पंजाब में जो आपके सतलुज और ब्यास नदी के साथ जो बना होता है संगम में, उसका नाम क्या है? तो उसको आपके हरिके, हरिके बांध बोला जाता है, ठीक है। तो इस हरिके बैरेज से आपके निकलती है और वहां से शुरू होती है और राजस्थान के उत्तर पश्चिम नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में आपके थार रेगिस्तान में जाके सिंचाई सुविधाओं पर समाप्त हो जाती है, ठीक। हम लोगों ने क्लास में इसे भी डिस्कस किया है। तीसरा आपका क्या है? सबसे पहली आपकी आईपीएल कब हुआ था? कब हुआ था सबसे पहला IPL? Indian Premier League cricket का है तो 2008 में हुआ था। फाइनल किसके बीच में था? राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में था। जीती कौन थी? राजस्थान रॉयल्स। दूसरा 2009 में हुआ था, डेक्कन चार्जर्स जीती थी, ठीक है। फिर उसके बाद आपका इकतीसवां आ जाएगा, name the states related with Karnataka संगीत। तो भाई कर्नाटक संगीत से आपसे पूछा जाए कौन कौन से स्टेट आपके हैं, मान लो कि आपके चार हैं और इन चार के अलावा अगर कोई और ऑप्शन हो तो उसको आप कि कौन सा नहीं है पे टिक करके आ जाना। तो कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला। आपके पूछा गया है कि आपके यमुना की कौन सी इसमें सहायक नदियां नहीं है, तो भाई जो मुख्य मुख्य नदियां हैं उसी को देख लेते, जो सहायक नहीं है वो तो बात की बात है, ठीक है, या सहायक होगी भी तो कौन से ऑप्शन में है तो देख लेंगे। पर आपको क्या पता होना चाहिए कि टोन हो गई, चंबल हो गई, हिंडन जो कि आपके यहाँ गाजियाबाद से जाती है, ठीक है, हिंडन हो गई, केन हो गई जो आपके मध्य प्रदेश में है, और बेतवा हो गई। तो ये वो नदियां हैं। चंबल आपके राजस्थान से होते हुए जाती है, ठीक है, तो ये वो नदियां हैं और राजस्थान एमपी से होते हुए जाती है। तो ये वो नदियां जो कि आपकी किसकी हैं? यमुना नदी की सहायक नदियां हैं। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना कब आई थी? तो बच्चे आपकी फुल फॉर्म अगर हम लोग इसकी बात करें तो गरीब कल्याण योजना है, ठीक है। डेट ऑफ लॉन्च कब आया था ये आपका? तो ये आपकी आई है सत्रह दिसंबर दो हज़ार सोलह को। इससे रिलेटेड मंत्रालय कौन सा है? तो आपके वित्त मंत्रालय है, ठीक। I hope याद रहेगा आप सभी को। अगला क्वेश्चन, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट आपके इंडिया का क्या है? मातृ मृत्यु दर यानी कि आपके डिलीवरी के समय होने वाला जो मृत्यु दर है कितना है? तो यह आपका बच्चे घट के अब सत्रह पॉइंट सात प्रतिशत हो गया है, which is a good thing. लेकिन साथ ही में सत्रह पॉइंट सात भी, इसका मतलब प्रत्येक हजार में से आपके सत्रह पॉइंट सात लगभग लगभग अट्ठारह महिलाएं, अट्ठारह महिलाओं की मृत्यु हो जा रही है बच्चा देने के बाद, यानी उन जच्चाओं की मृत्यु हो जा रही है।
संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना कब आई थी? 2001 में, एक बार और शिफ्ट में पूछा गया है, ठीक है। आपके हरिकोन, हरिकेन नाम से आपके जो चक्रवात है कहाँ पे बोला जाता है? तो टाइकून बोलते हैं जापान में, हरिकेन बोलते हैं आपके अटलांटिक महासागर में, ठीक है। वहां पे आपके यूएसए और यूरोप द्वारा जो बोला जाता है उस चक्रवात का नाम, उसका नाम क्या बोला जाता है? हरिकेन। मैंडमस का मतलब क्या है, परमादेश का मतलब क्या है? इसका मतलब आपका हो जाता है कि बच्चे निचली अदालत, जो हमने उस दिन डिस्कस किया था कि निचली अदालत के आदेश के रूप में या किसी व्यक्ति को सार्वजनिक या वैधानिक कर्तव्य निभाने का आदेश देने के लिए जारी न्यायिक रिट का, ठीक है, ये न्यायिक रिट है। तो बेसिकली आपका क्या हो जाएगा कि जुडिशियल रिट जो आपके छोटे कोर्ट को बोला जाता है कि आप इसको किसी एक पर्सन को लागू करो ताकि ये क्या करे, कमांड, यानी ये आपके एक तरीके से आदेश दिया जा रहा है कि we command, mandamus मतलब कि हम आपको आदेश दे रहे हैं कि आप जाओ और जाके इस काम को करो। ये आपके जो न्यायपालिका है ये आपके कार्यपालिका को आदेश देती है, ठीक है। अ, किसने लिखी है आपकी my country my life, मेरा देश मेरा जीवन, ये जो पुस्तक है किसने लिखी है? इनका है लाल कृष्ण आडवाणी जी, ठीक है, इन्होंने लिखी है आपकी। आपके कामायनी, ये आज पूछ लिया गया, मैंने आपको सबको लिस्ट भी इसको लिखवा दी गई है, ठीक है, सभी सारे राइटर्स की आपकी लिस्ट लिखा दी गई है जितने भी आपके साहित्य में हैं। तो आपके कामायनी जो लिखी है किसने लिखी है? जयशंकर प्रसाद जी ने लिखी है आपके। बाल गंगाधर तिलक, इन्होंने आपके होम रूल की स्थापना कब की? 1916 में। एक और चीज आप लोग अच्छा यहाँ पे ना लिख लेना है, कामायनी के साथ साथ जो आपके जयशंकर प्रसाद जी द्वारा है एक और चीज लिखी गई थी, एक आपका नॉवेल है, ठीक है, नॉवेल यानी कि आपके उपन्यास हैं। तो उपन्यास में एक आपका कौन सा हो जाएगा, एक तो है आपका चंद्रगुप्त, सॉरी ये हाँ नहीं ये आपके उपन्यास नहीं है, ये आपका क्या है, तो ये आपका नाटक है, ठीक। एक का नाम है चंद्रगुप्त, दूसरे का नाम क्या है, स्कंदगुप्त। ये आपकी क्या है, कामायनी क्या है, तो बच्चों कामायनी है आपकी पोयम, ठीक है, ये आपकी कविता है, बहुत बड़ी कविता है जो आपके श्री जयशंकर प्रसाद जी ने लिखी है, ठीक है। तो ये है। इसी के साथ साथ अगर आपको let's say निराला का लिखना है तो निराला, निराला जी द्वारा क्या क्या लिखी गई हैं, तो यहाँ पे आप लोग एक सरोज स्मृति लिख लेना। सरोज स्मृति उन्होंने अपने बेटी के लिए लिखी थी, ठीक है, सरोज स्मृति ये एक कविता है। और एक दूसरी बहुत ही अच्छी कविता है, हो सके तो यूट्यूब पे आप लोग सुनना, इसका नाम क्या है, राम की शक्ति पूजा, ठीक है। श्री राम भगवान आपके देवी माँ को पूजते हैं, तो उसके से रिलेटेड है कि श्री राम जी की शक्ति पूजा, राम की शक्ति पूजा, ठीक है। तो ये आपका निराला से रिलेटेड हो जाएगा। फिर उसके बाद आप और क्या लिख सकते हो, एक और हम लोग यहाँ पे अगर लिखना चाहें मोहन राकेश लिख लो। मोहन राकेश क्योंकि नाटक की बात चल रही है तो मोहन राकेश का भी जिक्र होता रहता है। तो मोहन राकेश ने आपके कौन कौन सा लिखा है, तो एक आपका लिखा है आषाढ़, इसमें आपके तुलसीदास पे ही नाटक लिख दिया है, आषाढ़ का एक दिन, ठीक है, हिंदी में लिखा हुआ नाटक है। दूसरा आपका जो लिखा है यहाँ पे, इन्होंने एक और नाटक लिखा है, उसका नाम आपका क्या है, आधे अधूरे। ये मोहन राकेश जी द्वारा लिखा गया आपका नाटक है। नाटक की अगर बात चल रही है तो हम लोग भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को कैसे भूल सकते हैं, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र। अब ये जो आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं, जिन्होंने 1873 में आपके घोषणा कर दी थी कि नई हिंदी आपकी अब बोली जाएगी, तो उन्होंने आपके कौन सा पहला नाटक लिखा, तो एक जो उन्होंने सबसे प्रसिद्ध नाटक लिखा था और आपका जब्त हो गया था, उसका नाम है भारत दुर्दशा। हालांकि खैर इसको आपके बहुत प्यार से लिखा गया था, ये नहीं जब्त हो पाया था, दूसरा हुआ था। उसका नाटक का नाम है, आप सभी ने इसको पढ़ रखा है, इसका नाम है अंधेर, अंधेर नगरी चौपट राजा। ठीक है, चौपट राजा। उस दिन हम लोगों ने प्रेमचंद के बारे में तो सारा पढ़ ही लिया था, ये आपकी कुछ और लिस्ट हो चुकी है मोहन राकेश द्वारा, निराला जी द्वारा, ठीक है, जयशंकर प्रसाद जी द्वारा, भारत, और ये आपके क्या है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा। ठीक, इतना आप लोगों के लिए बहुत है। आप इसकी स्क्रीनशॉट ज़रूर रख, क्लिक कर लो और इसको ज़रूर आप लोगों को पढ़ना है। जिन जिनका भी एग्ज़ाम है, जिनका एग्ज़ाम हो चुका है वो कृपया अपने दोस्तों को, सगे संबंधियों को ज़रूर बताओ कि भाई एक बार यहाँ से एनालिसिस ज़रूर देख लें। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक ने आपके, बाल गंगाधर तिलक जी ने आपके होम रूल लीग की स्थापना कब की थी? तो कब की थी? 1916 में की थी। पूरे भारत के लिए नहीं, ये सिर्फ आपके महाराष्ट्र प्रांत में कौन देख रहा था? तो बाल गंगाधर तिलक देख रहे थे। लिख लेते हैं, एक काम करते हैं, ठीक है, इसको भी लिख लो, बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक सिर्फ महाराष्ट्र प्लस सूरत, ठीक है, और एक आपके बिदर, ये आपके कर्नाटका में है बिदर। बस यहां से अगर कोई देख रहा था तो आपके कौन देख रहा था? तो बाल गंगाधर तिलक जी देख रहे थे 1916 में होम रूल लीग को। और 1900, अच्छा ये आपकी जो बनी थी ना, ये आपके सितंबर 1916 में बनी थी, ठीक है। दूसरी थी आपकी अप्रैल में, अप्रैल 1916 में जिन्होंने आपके होम रूल लीग को देखा था उसका नाम क्या था? उनका नाम था आपके एनी बेसेंट। तो एनी बेसेंट जो हैं इन्होंने आपके कब किया था? अप्रैल 1916 में एनी बेसेंट द्वारा। लेकिन एनी बेसेंट क्योंकि ना आपकी बूढ़ी बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हो गई थी और इसीलिए आपके फिर क्या हो जाएगा, ये आपके इनकी तरफ से देख कौन रहा था, तो उनका नाम है आपके जॉर्ज अरुंदेल। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर याद रखना, अरुंदेल। ये कौन थे इनके? तो इनके खुद के ऑर्गेनाइजिंग सचिव थे, तो सचिव थे इनके, ठीक है। यही आपके पूरा लेखा जोखा देख रहे थे, कहाँ पे? रेस्ट ऑफ इंडिया, पूरे भारत में, रेस्ट ऑफ Rest of India, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके, आशा करता हूँ इतना बहुत है, लिख लिया होगा आप लोगों ने। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इकतालीसवां है, यार कितनी बार ये क्वेश्चन आ चुका है कि उन उन्नीस सौ इक्यानवे में कौन थे फाइनेंस मिनिस्टर, वित्त मंत्री चिल्ला चिल्ला के मैं कह चुका हूँ मनमोहन सिंह जी थे। अगला, गांधी जी आपके नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को कब ले लिए थे वापस? तो जाहिर सी अभी हमने पीछे डिस्कस किया 1922 में फरवरी में आपके ये कब लिया गया था, चौरा चौरी हत्याकांड जब हुआ था आपके, ठीक है, तो उस टाइम पे आपका लिया गया था, जो घटना हुई थी उसके दौरान। बास्केटबॉल से पूछा गया कितने प्लेयर हैं, तो आपके यहाँ पे भाई पांच प्लेयर होती है और दो टीम होती है बास्केटबॉल में, ठीक है। इंडियन बास्केटबॉल एसोसिएशन पूछ लिया गया कब बना था, 1950 में बना था, ठीक है। ये पूछा गया कि बच्चे आपकी जो हम्पी है, हम्पी में आपके कितने म्यूजिकल पिलर्स हैं, ट्रेलर्स नहीं है वो पिलर्स हैं, इसको पिलर्स कर लेना, कितने आपके स्तंभ हैं, तो आपके कुल कितने स्तंभ हैं, ये आपके छप्पन स्तंभ हैं, ठीक है। और बच्चे कौन सा मंदिर है, उस मंदिर का नाम है विजया विट्ठल मंदिर। यहाँ पे आपके छप्पन स्तंभ हैं। हम्पी आपका कर्नाटका में पड़ता है। इन छप्पन स्तंभों को अगर आप हल्का सा भी ऐसे ऐसे करके अगर आप ऐसे ऐसे टैप करोगे तो इसमें आपके ना सारे गामा पा उस तरीके से बजता है पूरा, ठीक है। तो आप अलग अलग स्तंभों को जाके अलग तरीके से अगर टैप करोगे तो आपके एक बहुत ही सुंदर सुर जरूर आपके निकालेगा, ठीक है। अंगूठे से प्रहार करने पर खंबे संगीतमय स्वर उत्पन्न करते हैं। तो हम लोग देखो, हम लोग कितना ज़्यादा उस टाइम पे आर्किटेक्चरल मामले में बहुत ज़्यादा आगे थे। पैंतालीसवां ये आपके खो खो स्पोर्ट्स ग्राउंड का पूछ लिया, इसलिए मैं आपसे बच्चे कमेंट सेक्शन में कबड्डी का पूछा हूँ। तो आपका कितना है इस स्पोर्ट्स ग्राउंड का जो डायमेंशन पूछी गई है वो कितनी आपकी आयाम क्या है, सैंतीस मीटर लंबाई है और सोलह मीटर क्या है चौड़ाई है, ठीक है। सैंतीस सत्ताईस सॉरी सत्ताईस मीटर लंबाई है और सोलह मीटर क्या है चौड़ाई है, ओके। अभी आपसे क्या पूछ लिया गया कि भैया कमला नारायण जो है ये आपके कौन से डांस फॉर्म से हैं, तो ये आपके भरतनाट्यम से हैं, ठीक। अगेन नारायण आ गया, कमला आ गया, साउथ इंडियन नाम आ गया, तो भरतनाट्यम उत्तर होना ही था। फिर आपसे पूछा गया कि ये जो एनएसएसओ है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय, बच्चे जो आपके छोटा सा एक ना हल्का सा सैंपल ले लेता है उसी के बेसिस पे बता देगा कि हाँ जी इतने इतने में हुआ है, और ये चीज़ अगर इतने में हो रही है तो जाहिर सी बात है पूरे भारत में भी आपका ये इतने में ही हो रहा होगा, ठीक। तो आपके सैंपल नमूना लेते हैं वो, तो ये आपके राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय है कहाँ, आपसे पूछी गई है कि किसके द्वारा जारी किया जाता है, आपसे मंत्रालय पूछा गया था, तो ये आपके सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स, मॉस्पी मैंने आपको कई बार बताया है, यही आपके एनएसएसओ भी है और यही आपके एनएसओ है, नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन, सांख्यिकी संस्थान, राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान, ठीक है। तो ministry of statistics and programme implementation, सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय। अगला मियां तानसेन, ये जो मियां शब्द है किसने दिया है, तो ये आपके अकबर ने दिया है। सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी कितनी बार पूछी गई है, मौलिक संबंधों से रिलेटेड है। धामोरा आपसे पूछ लिया गया जो धामोरा डांस है ये आपके कहाँ पे है, तो ये आपके उड़ीसा में है। धमूरा या धमोरा ये डांस कहाँ है, का है, उड़ीसा का है। कौन सा पैक्ट था जो आपके साइन हुआ था 1916 में, यहाँ पे आपके लखनऊ पैक्ट था। एक चीज लिख लेना आपसे जो क्वेश्चन पूछी जा सकती है, पूछा जा सकता है, लखनऊ में एक तो आपका ये हुआ पैक्ट, ठीक है, इसमें बेसिकली आपके जो मोहम्मद अली जिन्ना थे, इनके समझौतों को मान लिया जाता है आपके कांग्रेस द्वारा। तो दोनों के बीच में क्या हो गई थी, कुछ टाइम के लिए सात घाट साठगांठ हो गई थी। तो आपके यहाँ पे जो चीज़ पूछी जाएगी वो पूछी जाएगी कि सरोजनी नायडू जी ने, हो सकता है डायरेक्ट पूछ ले कि कौन आपके सीधा सीधा मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकीकरण का ब्रांड एम्बेसडर कहता है। हिंदू मुस्लिम एकीकरण या यूनिटी का ब्रांड एम्बेसडर। ठीक है, तो बच्चों जो आपके ब्रांड एम्बेसडर था ना, हिंदू मुस्लिम यूनिटी का ब्रांड एम्बेसडर मोहम्मद अली जिन्ना को कौन बोलता है? सरोजिनी नायडू जी बोलती हैं। ठीक है, उस समय पे आपके 1916 में बोलती हैं। स्क्रीनशॉट आशा करता हूं ले लिए होंगे। ओके, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आपके अगर मान लो राष्ट्रपति से चुनाव में विवाद का निर्णय, अगर कोई राष्ट्रपति का चुनाव में विवाद हो जाए तो उसका निर्णय कौन करेगा? भारत निर्वाचन आयोग। कल वाली क्लास में हमने इसको देखा था। अगला क्वेश्चन है रौरकेला। बच्चे आपकी रौरकेला ये रट लेना, जितने भी आपके भिलाई हो गया, रौरकेला हो गया, ये आपको रट लेना है कि रौरकेला स्टील पावर प्लांट आपकी कौन सी कंट्री के सहयोग से बना है, तो हमारा इसका उत्तर हो जाएगा जर्मनी। अब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि रशिया के सहयोग से कौन सा बना है और आपके ब्रिटेन के सहयोग से कौन सा बना है। ठीक है, अगला है कि अच्छा ये मैंने ना क्लास में बहुत बार बताया है, इसको मैंने ऐसे बताया कि आपके दांती दुर्ग जी वो थे जो कि आपके ब्राह्मण में थे और उनका मानना था कि वो आपके क्षत्रिय हो जाएंगे। ठीक है, अगर वो आपके इस हिरण्यगर्भदान यज्ञ को करेंगे, जिसको आपके बेसिकली आपकी क्या बोला जाता है कि हम लोग बिग बैंग थ्योरी जो है, तो बिग बैंग थ्योरी को जो आपके हमारे संस्कृत लिटरेचर को हिरण्यगर्भदान यज्ञ बोलते थे कि दरअसल जो आपका सन है वो आपके एक हिरण्यगर्भ की तरह है, और वहीं से क्योंकि जब ब्लास्ट हुआ तो पृथ्वी भी वहीं से बनी है, तो अगर यदि हम वो जो सन है उसमें कुछ दान दे रहे हैं जिसको हिरण्यगर्भ बोला जाता है, वो जो एटर्नल जो कॉस्मॉस है उसके लिए कुछ यदि हम दान देंगे तो हमारा जो विश है वो हमारी उसकी फुलफिलमेंट होगी, जो हमारी मनोकामना है वो क्या होंगी, उनकी पूर्ति होगी। ठीक, तो आपके हिरण्यगर्भदान यज्ञ कराया था, किसने कराया था? दांती दुर्ग ने कराया था। और किस लिए कराया था? जैसे मैं आपको कई बार बताता हूँ कि अगले जन्म मोहे क्षत्रिय ही कीजो, जैसे अगले जन्म मोहे बिटिया ही बिटिया ना कीजो करके एक सीरियल आता था, उसी पे अगले जन्म मोहे क्षत्रिय ही कीजो, क्योंकि ये ब्राह्मण थे और आपके क्या बनना चाहते थे, क्षत्रिय बनना चाहते थे। तो दांती दुर्ग, दांती दुर्ग का मतलब ये दांती मतलब हाथी के दांत, दुर्ग मतलब किला। ठीक है, तो उन्होंने वो किसके थे, तो संस्थापक थे आपके राष्ट्रकूट के दांती दुर्ग। उन्होंने आपके हिरण्यगर्भ दान यज्ञ कराया था। हराया कौन सी डायनेस्टी को था, तो ये बच्चे आपके जो हराया गया था आपके चालुक्य डायनेस्टी, चालुक्य साम्राज्य को हराया गया है, ठीक है। अगला है आपका वेस्टर्न घाट्स की कितनी बार हमने इस क्वेश्चन को कर रखा है कि बच्चे आपके अनायमुड़ी, अनायमुड़ी, अन्ना मुड़ाई, अन्ना मलाई अगर हो जाएगा तो नीलगिरी हो जाएगा, अनामुड़ी हो जाएगा या अनायमुड़ी हो जाएगा तो आपके कहाँ का हो जाएगा, केरल में होगा ये। और केरल में आपके वेस्टर्न घाट्स का या सह्याद्री, सह्याद्री आपके कहाँ बोला जाता है, मात्र महाराष्ट्र में बोला जाता है वेस्टर्न घाट्स को, याद रखना है। तो सह्याद्री पर्वत श्रृंखला का क्या हो जाएगा, ये आपके आ, उसका यानी वेस्टर्न घाट्स का क्या हो जाएगा, सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, तो आपकी अनायमुड़ी है, कहाँ है, केरल में है। अगला है आपका अट्टुकल पोंगल। अब आप खुद ही समझ सकते हो कि यार भाई कहाँ का त्योहार हो गया, डबल टी आ रहा है, साउथ इंडियन सा नाम आ रहा है, तो कहाँ का होगा, केरल होगा। जो बच्चे क्लास में उनको सबको पता चल चुका है अब ये टेक्निक। फिर आपसे क्या पूछी गई कि आपके जो वैदिक पीरियड में क्या बोला जाता था आपके परिवार के मुखिया को, तो उनको क्या कहते थे, कुलपति या गृहपति बोला जाता था, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती कब मनाई जाती है, उनके जन्मदिवस पे मनाई जाती है। उनका जन्मदिवस कब आता है, तो बच्चे आपके तेरह जनवरी को आता है, ठीक है। तो तेरह जनवरी को आपके और क्या बोला जाता है, इनको भी आपके शहीद दिवस बोला जाता है, ठीक है। एक आपके शहीद दिवस तेईस मार्च को आता है, एक आपके यहाँ पे भी शहीद दिवस आता है। आपके कम्युनिस्ट पार्टी की जो कॉन्फ्रेंस थी सबसे पहली बार कहाँ हुई थी, तो बच्चे आपके 1925 में कानपुर में हुई थी। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो है यहाँ पे इसका गठन 26 दिसंबर 1925 को कानपुर में पहली पार्टी सम्मेलन में हुआ था। यहाँ पे अध्यक्ष जो है ना उस समय कानपुर के नाम से, एक्चुअली कानपुर को कानपुर बोलते थे, ठीक है, कानपुर। तो वैसे तो इसके बच्चे संस्थापकों में जरूर याद रख लेना, he is the father of, ये जनक हैं हमारे यहाँ पे साम्यवाद के, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के जनक कोई हैं तो वो आपके कौन हैं, ये आपके एम एन रॉय हैं। जितना हो सके उतना आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है, रट लेना। एल्विन ट्रेंट याद रखो ना रखो, ये एमपीटी और ये बच्चे आपके क्या है, एमपीटी आचार्य, इनका जरूर आप नाम याद रख लेना, एमपीटी आचार्य हैं, अबानी मुखर्जी हैं और आपके एम एन रॉय, इनका नाम आप जरूर याद रखना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। अगला बादशाह नामा किसने लिखी है, न जाने कितनी बार इस चीज को बताया गया है, अब्दुल हमीद लाहौरी ने आपके इस किताब को लिखी है, ठीक है। अगला झिझिया, अब ये झिझिया झिझिया, ठीक है, एक्चुअली ऐसे करके जो आपके शब्द आ जाएं ये कहाँ के होंगे, तो ये जनरली आपके बिहार के हैं। बिहार का आपका क्या है, यही आपका एक नृत्य भी है बिहार का, ठीक है, और यही आपके क्या मनाया जाता है, वहीं पे इसको पर्व की तरीके से भी मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा इंडियन मानसून कब स्टार्ट होती है, तो मैंने बताया था एक जून को आपके सबसे पहली बार केरल में आती है, फिर वहां से चलते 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 आपके लास्ट में कहाँ चली जाएगी, वो आपके बंगाल, बंगाल से घूम के फिर आपके मध्य प्रदेश तक में आएगी। सितंबर तक ये पूरा का पूरा जो आपका मानसून का रंगारंग कार्यक्रम है आपका चलता रहता है। सितंबर के बाद फिर आपके क्या हो जाएगी, तो वापस पलट के जो आपके मानसून आती है वो कहाँ से आती है, बंगाल की खाड़ी से आती है, और सिर्फ और सिर्फ आपकी बारिश कहाँ करेगी, वो आपके तमिलनाडु में करेगी बारिश, ठीक है। तो हमने कई बार डिस्कस कर रखा है, क्लास में भी डिस्कस कर रखा है, ये आपके रिवीजन क्लास है, प्रीवियस क्लासेस में बता रखा है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे डायग्राम के थ्रू नहीं बता रहा हूँ, वरना लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा और बच्चों अभी आप लोगों के एग्जाम्स बाकी हैं।
तो हु वाज रिटन, अच्छा हु हैज रिटन, किसने आपकी गुलीवर ट्रैवल, ये गुलीवर की विचित्र कथाएं जो आपकी किताब थी गुलीवर ट्रैवल, ये आपकी किसने लिखी है? तो उनका नाम था जॉनथन स्विफ्ट, ठीक है, उनके द्वारा लिखी गई थी गुलीवर की विचित्र कथाएं या गुलीवर ट्रैवल करके बुक थी, जिसमें एक आपका क्या होता है, जिसपे आपके जजंतरम अमंतरम मूवी भी बनी है कि एक आपका बहुत बड़ा सा होता है, बाकी सारे क्या होते हैं ऐसे एकदम छोटे छोटे से होते हैं, लिलीपुट, ठीक है। तो फिर आपके दूसरा पूछा गया राग दरबारी किसने लिखी है। अगर बच्चों आप लोगों ने जो पंचायत सीरीज है अगर आपने उसको देख रखा होगा ना, तो पंचायत सीरीज अगर जैसे आपने देखी है तो वो तो है मज़ेदार, लेकिन अगर आपको पंचायत सीरीज जैसा कुछ फील करना है तो ये श्रीलाल शुक्ल जी की एक आपकी किताब है। अच्छा, Shrilal Shukla ji by the way आपके यूपी पीसीएस के ऑफिसर भी थे, वहाँ से रिटायर होते हैं, रिटायर होने के बाद अपना लिखना शुरू करते हैं, लेखन कार्य करते हैं, और उसमें जो इनकी रा, राग दरबारी है, ये जो पुस्तक है आपकी श्रीलाल शुक्ल जी द्वारा आपके काफ़ी ज़्यादा हिट होती है। तो जैसे अगर आप पंचायत अगर आप पढ़ेंगे वहाँ के बारे में, पूरे उस गांव के बारे में, तो श्रीलाल शुक्ल जी की जो आपकी राग दरबारी है, इसमें आपके आसपास का जितना भी जो पूरा वातावरण है कानपुर और लखनऊ के इलाके का, वो आपको पता चलेगा, क्योंकि आपके यूपी पीसीएस के अधिकारी थे तो आपके कानपुर और लखनऊ में पोस्टेड रहते थे। बहुत प्यारी किताब है, ज़रूर पढ़ना आप लोग अगर कभी टाइम मिले तो। पैंसठवां, आपके भैया कर्जन कब आए थे? तो कर्जन आपका इंडिया में, भारत में कब आया था? 1899 में आया था। इसका बचपन का सपना था कि मुझे क्या बनना है, मुझे आपके इंडिया का वाइसरॉय बनना है, बचपन का सपना था इसके ये, और ये आपका वाइसरॉय बनता भी है इंडिया का, ठीक है, इतने ज़्यादा इसके अंदर दृढ़ विश्वास था, ठीक। तो ये आपके इंग्लैंड में हुआ था, ये सब छोड़ो हटाओ ना, इनका क्या करना है कि इंग्लैंड में हुआ था क्या हुआ था, हमें बस ये करना है कि इसने आपके इससे पहले कौन था वाइसरॉय, तो उसका नाम था लॉर्ड एल्जिन, ठीक है, एल्जिन था, उसको आपके क्या किया, उसको हटाया, और 1899 से 1905 में आपके क्या बनता है, वाइसरॉय बनता है। कर्जन के समय ही आपका क्या होता है, बंगाल का विभाजन होता है, जिसके आपको बंग भंग, बंगाल पार्टीशन के नाम से जाना जाता है, ठीक। ये आपके बच्चों को कुछ पैंतीस पैंसठ क्वेश्चंस थे, तो आशा करता हूं कि ये जो आपके क्वेश्चंस हैं ये आप लोगों को पसंद आए होंगे, इनका एनालिसिस आपको पसंद आया होगा। और अगर आप लोगों का ट्रस्ट मी एक सपना है कि आप लोगों को वर्दी पहननी है, तो यहाँ पे हम लोग एसएससी जीडी के बैच में, प्रहर बैच का नाम है, उसमें एसएससी जीडी के लेवल की जो फीस है उसमें आप लोगों को कम से कम हम लोग सीजीएल नहीं तो आपके सीपीओ, हमारा जो सीपीओ और सीजीएल का ही आपका मेन टारगेट रहता है, उसके लेवल की हम लोग आपको तैयारी करा रहे हैं, ताकि आपका एक भी क्वेश्चन ना भटके और जैसे ही ना अटके। और इसी के साथ साथ आप लोगों ने सुना भी होगा हमारे डायरेक्टर सर द्वारा कि आपके 90 से 95 क्वेश्चंस आपके इन्हीं जो एनालिसिस चल रहा है, इन्हीं एनालिसिस से आ रहा है। तो जिन भी बच्चों का आपके आगे चल के एग्जाम्स है, मैं आप लोगों से निवेदन करता हूं कि कृपया आप ये जो वीडियो है उन सभी के साथ शेयर करिए, ठीक है, सो that कि उनके पास ये आपके क्वेश्चंस पहुंच पाए। इसी के साथ मैं आप सभी से यही बोलूंगा कि हर मंडे आपके बैचेस ज्वाइन हो रहे हैं और जल्दी से जल्दी भरें, मतलब इस सीट्स हैं आपकी भर रही हैं, तो जल्दी से जल्दी इस बैच को ज्वाइन करें। प्रहरी बैच का नाम है, एसएससी जीडी का बैच है, ठीक है। सो इसी के साथ पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। All the very best. Bye.